आजकल जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम महिलाओं में पाया जा रहा है वो है उनके एग को लेके। बहुत सारी महिलाओं में एग जो है नहीं बन रहा है, ओवुलेशन ठीक से नहीं हो रहा है। इन सारे प्रॉब्लम्स के लिए क्या करें? इन सारे प्रॉब्लम्स, जबकि आपके बॉडी में सब कुछ ठीक चल रहा है फिर भी एग नहीं बन रहा है, एग नहीं बन रहा है तो स्पर्म से मीट नहीं हो पा रहा है, फर्टिलाइजेशन नहीं हो पा रहा है, तो इम्प्लांटेशन कहाँ से होगा? इसके लिए आप क्या करेंगी? आपके कुछ लाइफस्टाइल में जो है चेंजेस लाने की ज़रूरत है, आपके कुछ डाइट में चेंजेस लाने की ज़रूरत है। डाइट बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल जो है प्ले करता है आपके ओवरऑल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को एक्टिव करने में, को ठीक तरीके से काम करवाने में उससे। यानी कि ये कि जब आपका डाइट सही होगा तभी आपके अंडे सही से बनेंगे, अंडे मैच्योर होंगे, फेलोपियन ट्यूब में आएंगे, वहाँ स्पर्म से मीट करेंगे, फर्टिलाइजेशन होगा, देन इम्प्लांटेशन का प्रक्रिया जो है वो सफल होगा। इसके लिए क्या-क्या चीज़ें आप खा सकती हैं? मैंने पिछले वीडियो में भी बताया है कि अंडे को मैच्योर करने में, अंडे को सही से बनने में, अंडे को फूटने में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप वो सारी चीज़ें लें अपने डाइट में। मैंने पहले भी बताया है कि आपको भरपूर तरीके से दाल और बीन्स का सेवन करना है। दाल और बीन्स के सेवन से ये होता है कि आपके अंडे जो हैं वो अच्छे से बनते हैं, अंडे फूटते हैं समय से, अंडे जो है मैच्योर होते हैं और फेलोपियन ट्यूब में आते हैं। तो ओवरऑल जितना भी अंडे का काम है वो दाल और बीन्स जो है उस चीज़ को करवाने में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। सेकंड जो चीज़ है, मैंने आप लोगों को बताया है कि सीड साइकिल में भी कि आपको तिल के बीज जो है खाने बहुत ज़रूरी हैं। अगर अंडों से जुड़ी कोई भी प्रॉब्लम है, जैसे कि अंडे नहीं बन रहे हैं, अंडे मैच्योर नहीं हो रहे हैं, अंडे नहीं निकल रहे हैं, अंडे फूट नहीं रहे हैं, इन सब कार्यकलापों में आपके लिए तिल के बीज जो है बहुत फ़ायदेमंद होंगे। तिल के बीज कैसे खा सकती हैं आप? तो तिल के बीज, जो वाइट वाला तिल का बीज हो या ब्लैक वाला तिल का बीज हो, दोनों ही तिल के बीज आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकते हैं। तो तिल के बीज आप ब्रेकफास्ट के टाइम अगर खाएंगी, और वो कब खाना है, जैसे कि आपको अपने पीरियड के फर्स्ट डे से ओवुलेशन के फोर्टीन्थ डे तक आपको तिल के बीज का सेवन करना है। इसी वक्त क्या होता है कि पीरियड के फर्स्ट डे से ओवुलेशन तक आपके अंडे जो हैं वो बनते हैं, अंडे फूटते हैं, मैच्योर होते हैं। इन सारे क्रियाकलापों में मतलब अंडे की जो भागीदारी चलते रहती है, तो उस दौरान आपको वो सारे फूड्स खाने हैं जो कि अंडे को बनने में, अंडे को बाहर निकालने में, अंडे को फूटने में मददगार साबित हो सके। आपको कैफ़ीन, चाय, अल्कोहल, स्मोकिंग, कॉफ़ी, ये सारे कुछ को ना कहना है उन चौदह दिनों में ज़रूर से ज़रूर, जिससे कि आपके अंडे अच्छे से बन पाए। उसके बाद दालचीनी का सेवन मैंने आप लोगों को बताया है, दालचीनी का कैसे उपयोग करना है, तो दालचीनी भी आपके लिए बेहद फ़ायदेमंद होगी। दालचीनी को किस तरीके से बॉयल करके उसके पानी का सेवन आपको करना है उन चौदह दिनों में। फिर आप अपने लाइफस्टाइल में चेंज करें, आपको ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेना है, टेंशन में नहीं रहना है, वॉक करना है, एक्सरसाइजेस करनी है, योगा करना है, मेडिटेशन करना है, इन सारी चीज़ों को फॉलो ज़रूर से ज़रूर करें। फ्लैक्सीड्स में ओमेगा थ्री और छः तरीके का फैटी एसिड पाया जाता है, जो कि आपके अंडे को बनने में, रप्चर करने में, उसको ग्रो करने में बेहद ज़रूरी होता है। फ्लैक्सीड जो है उस वक्त हार्मोन्स की जो नीड होती है उसको खाने में वो फ़ायदेमंद होता है, तो इसलिए फ्लैक्सीड ज़रूर खाना चाहिए। उस दौरान आपको एक से चौदह दिन तक अश्वगंधा का भी सेवन करना चाहिए। अश्वगंधा एक हर्ब माना जाता है, तो अश्वगंधा आप महिला और पुरुष दोनों के लिए ही फ़ायदेमंद होता है, तो उन दौरान अश्वगंधा का भी आप सेवन कर सकती हैं। उसके लिए जो है पर्टिकुलर मैंने एक वीडियो बनाया है, उस वीडियो को जाके आप चेक कर सकते हो। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करते जाएँ। धन्यवाद।